नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हनी आज़ाद एडवोकेट होशियारपुर पंजाब से। अभी थोड़ी देर पहले आपने एक वीडियो मेरी देखी होगी जिसमें School Fees Aur Teachers Salary के बारे में ऑनरेबल High Court का अहम फैसला आया था। उसके बारे में मैंने आपको वीडियो में बताया था। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके आप पहले वो वीडियो देख लीजिए। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, क्योंकि तभी आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। Thank you.
इस वीडियो में हम समझेंगे कि स्कूल्स जो प्राइवेट या अनएडेड स्कूल्स हैं उनमें फ़ीस किस किस तरह की ली जाती है, यानी वेरियस हेड्स के नीचे कौन-कौन सी फ़ीस ली जाती है। सबसे पहले सेक्शन ए में एडमिशन फॉर्म की जो फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये रखी गई है बहुत सारे जो अनएडेड प्राइवेट स्कूल्स हैं।
सेक्शन बी के अधीन एडमिशन के टाइम पे जो फ़ीस ली जाती है उसको मैंने बताया है। उसमें पहले नंबर पर एडमिशन फ़ीस जो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आमतौर पे हो-, अ, होती है बड़े-बड़े, अ, प्राइवेट अनएडेड स्कूल्स में, और उसके बाद कोशन फ़ीस के नाम पे सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो फ़ीस रखी गई है। टोटल मिला के अट्ठाईस हज़ार फ़ीस जो एडमिशन के टाइम पे ली जाती है और उसका टाइम दिया जाता है कि विद इन फोर डेज़ वो जमा करवानी है। उसके बाद सेक्शन सी में जो मैंने जो फ़ीस का स्ट्रक्चर रखा है वो अमलगामेटेड फंड्स की तौर पे रखा गया है। उसमें उसका जो नेचर है वो एनुअली पे करना है और उसको पे करने के लिए फर्स्ट क्वार्टर का टाइम दिया गया है कि फर्स्ट क्वार्टर के विदिन वो पे कर देनी है। तो उसकी जो अमाउंट है वो है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो अमलगामेटेड फंड्स के नाम पे seventeen thousand five hundred rupees schools के द्वारा, जो प्राइवेट अनएडेड स्कूल्स हैं उनके द्वारा ली जाती है। उसके बाद सेक्शन डी के अधीन क्वार्टरली फ़ीस ली जाती है जिसमें ट्यूशन फ़ीस और आईसीटी के नाम पे फ़ीस ली जाती है। ट्यूशन फ़ीस आमतौर पे ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ होती है जो थ्री मंथ्स की होती है, जो एक महीने की लगभग फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ बनती है। उसके बाद सेक्शन ई के अधीन हम बस चार्जेस की बात करते हैं जो पर किलोमीटर के हिसाब से होती है। जैसे जीरो से लेके फाइव किलोमीटर तक नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ लिए जाते हैं और थर्टी सिक्स से लेके फोर्टी किलोमीटर्स की डिस्टेंस के लिए फोर्टी फाइव हंड्रेड थर्टी रुपीज़ लिए जाते हैं बस चार्जेस।
ये जो चार्जेस हैं ये मंथली चार्जेस होते हैं।
माननीय High Court के फैसले के मुताबिक एडमिशन फ़ीस दो हिस्सों में छः महीने के अंतराल के बीच ली जाएगी। तो हम, हमने जैसे डिस्कस किया कि एडमिशन फ़ीस बीस हज़ार पाँच सौ रुपये है तो दस हज़ार दो सौ पचास रुपये अभी ली जाएगी और दस हज़ार दो सौ पचास रुपये छः महीने के बाद। बाकी की जो School Fees है उसका सत्तर फ़ीसदी बच्चों के माँ बाप से लिया जाएगा। तो ये सत्तर फ़ीसदी जो फ़ीस ली जाएगी उसमें क्या क्या आता है? उसमें क्वेश्चन फ़ीस के रूप में आपको बताया कि seventy five hundred rupees, amalgamated funds के रूप में सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़, जो कि टोटल मिला के पच्चीस हज़ार रुपये बनते हैं, जो कि एनुअली लिए जाएंगे।
तो माननीय High Court के ऑर्डर के मुताबिक जैसे उन्होंने बताया कि सेवेंटी परसेंट ऑफ फ़ीस ली जा सकती है, तो पच्चीस हज़ार का सेवेंटी परसेंट सतारह हज़ार पाँच सौ रुपये बनते हैं।
इसके अलावा क्वार्टरली फ़ीस होती है जिसमें ट्यूशन फ़ीस और आईसीटी के नाम पे कुछ फ़ीस आती है। ट्यूशन फ़ीस हमने पहले बताया कि बारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये होगी और आईसीटी फ़ीस दो हज़ार रुपये होगी और टोटल मिला के ये फ़ीस चौदह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये बनती है, जो कि क्वार्टरली फ़ीस है। इसका मतलब तीन महीने में एक बार ली जाएगी। अगर हम एनुअली बात करें तो ये फ़ीस fifty eight thousand two hundred rupees बन जाती है,
जिसका seventy percent forty thousand seven forty rupees बनता है। ऑनरेबल High Court ने ये बात क्लियर नहीं की कि यह फ़ीस स्कूल वाले बच्चों के पेरेंट्स से क्या वो एनुअली ले सकते हैं या फिर वो क्वार्टरली ले सकते हैं या हाफ ईयरली। तो इसके लिए स्कूल को लिबर्टी दी गई है कि वो जिस तरह चाहे टोटल फ़ीस का सेवेंटी परसेंट ले सकता है, चाहे क्वार्टरली, चाहे हाफ ईयरली या ईयरली।
तो अगर एनुअली बात करें तो अठावन हज़ार दो सौ चालीस रुपये पेरेंट्स को अदा करने पड़ सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे हिडन चार्जेस जैसे कि development charges, maintenance charges, readmission fees school के द्वारा चार्ज किए जाते हैं।
बहुत सारे पेरेंट्स मेरे को मैसेज करते हैं या कमेंट करते हैं मेरे वीडियो के ऊपर कि उनसे लॉकडाउन के दौरान भी स्कूल के द्वारा बहुत ही हैवी अमाउंट चार्ज की गई है। इसके ऊपर आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या सुझाव होने चाहिए। पंजाब गवर्नमेंट को इस कोविड नाइन्टीन के टाइम पे कौन से मेजर
अडॉप्ट किए जाने चाहिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है, और लाइक और शेयर ज़रूर करें मेरी वीडियो को, और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.